दोस्तों, exam की तैयारी तो हम सब कर लेते हैं, लेकिन फिर भी कई ऐसी हम गलतियाँ करते हैं जिनका भुगतान हमको बाद में बहुत महंगा पड़ता है। लेकिन आज की इस video को देखने के बाद आप ऐसी कोई भी गलती आगे से नहीं करेंगे। हाल ही में ले लीजिए, देखिए REET परीक्षा 2021 यहाँ पे 26 सितंबर को प्रदेश भर में आयोजित होगी। परीक्षा में अब कम ही समय बचा हुआ है। ऐसे में सभी अभ्यर्थियों ने परीक्षा की तैयारी के लिए अपना समय बढ़ा दिया है। जिस स्ट्रेटजी के साथ आप साल भर से या उससे भी पहले से मेहनत कर रहे हैं, उसे साकार करने का समय भी अब आ गया है। स्टूडेंटों ने अपना सिलेबस को कवर कर लिया होगा, लेकिन परीक्षा को लेकर प्रॉपर गाइडलाइंस यहाँ पे गाइडेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सिलेबस के अलावा भी कुछ तैयारियाँ और प्रैक्टिस ऐसी होती हैं जिन्हें exam डेट से पहले ही तैयार कर लेना चाहिए और ठीक तरीके से पता भी होना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हमारी तैयारियाँ पूरी होने के बावजूद भी कई गलतियाँ हम कर बैठे, जिससे रिजल्ट भी प्रभावित होता है। तो आपको कौन सी ऐसी गलतियाँ नहीं करना है ये बता रहे हैं हम आज की video में फुल्ली इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों वहीं video को शुरू करने से पहले नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब। फाइनली आज की video में हम टोटल इस पे डिस्कस करने वाले हैं। एंड अगर आप नए हैं तो success of study को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह की इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। चलिए video को करते हैं शुरू। तो आपका पहला topic रहेगा time management, because time is most important. परीक्षा के दौरान टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। टाइम मैनेजमेंट नहीं होने के कारण परीक्षा के समय अधिकांश बच्चे कॉन्फिडेंट खो देते हैं। REET परीक्षा के लिए भी लगभग ढाई घंटे का समय मिलेगा, जिसमें आपको 150 प्रश्न हल करने होंगे, मतलब कि एक प्रश्न के लिए पूरा एक मिनट का समय मिलेगा। पेपर के दौरान ढाई घंटे में 150 प्रश्न हल करने के लिए ज़रूरी है कि आप अभी से ही मॉडल सेट पेपरों की प्रैक्टिस शुरू कर दें। टाइमर लगाकर उसे हल करना शुरू करें। यह प्रैक्टिस आपको तब तक करना है जब तक कि आपकी टाइमिंग बिल्कुल सही ना हो जाए। और आपके exam में जितना भी टाइम बचा है उसमें आपको पुराने मॉडल सेटों को इसी तरीके से करके अपने टाइम को एक लेवल पे लाना है। और एक्सपर्ट्स की भी यही सलाह है, क्योंकि इस exam में आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको पूरा पेपर हल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा। इसलिए आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, सभी जो है एक फिक्स टाइम तक पूरे के पूरे पेपर को हल कर देना है। नेक्स्ट मिस्टेक ज़्यादातर न्यू स्टूडेंट्स कर सकते हैं, यानी हज़ारों लाखों स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो कि पहली बार इस परीक्षा में बैठेंगे। तैयारी भी अच्छी होगी, लेकिन सामान्य सी गलतियां परीक्षा के समय अपनी तैयारी को भी बिगाड़ सकती हैं। परीक्षा में आए प्रश्नों को हल करने से पहले आप ज़रूरी वक्त निकालें और उन्हें अच्छे तरीके से पढ़ लें, ताकि आपको पता चल जाए कि कौन सा सेक्शन कहाँ है। अगर आपने पेपर को अच्छे तरह से नहीं पढ़ा तो यहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। और अगर आप पेपर को पूरा पढ़ लेते हैं एक बार तो आधा पेपर तो आपका वहीं सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि आप सबको पहले से ही इस बात की जानकारी होगी कि सभी क्वेश्चंस एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी। तो हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। अगर आप English में हिचकिचाते हैं, English में इंटरव्यू देना चाहते हैं या फिर फर्राटेदार English बोलना चाहते हैं, तो आपके लिए गुड न्यूज़ Doubtnut लेके आ गया आप सबके लिए बेस्ट English speaking course, वो भी हिंदी मीडियम में, जहां इंडिया के टॉप टीचर्स आपको English बोलना सिखाएँगे। अब आप भी बोल पाएँगे फर्राटेदार इंग्लिश। साथ ही साथ जैसे ही आपका कोर्स खत्म हो जाता है तो आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। Doubtnut App पे जाके डायरेक्ट हिंदी मीडियम में इंग्लिश सीखने के लिए इस कोर्स को बॉय नाउ कर सकते हैं। लिंक Description में बेस्ट प्राइस में कोर्स मिल रहा है, जल्दी से जाके आप इसको ले सकते हैं। जरूरी है कि आप पहले एक बार पूरे प्रश्न पत्र को पढ़ लें। ये तो हो गई पूरे प्रश्न पत्र की बात। अब आपको प्रश्न हल करने से पहले इस बात का ध्यान रखें कि केवल वही प्रश्न देखें जिन्हें आपको हल करना है। अक्सर परीक्षा के समय जब प्रश्न पत्र आंखों के सामने होता है तो हमारा माइंड दूसरे प्रश्नों पर ही घूमने लगता है। हम जिस प्रश्न को हल कर रहे होते हैं हमारी आंखें दूसरे प्रश्नों पर ही चली जाती हैं। इस गलती से बचना चाहिए। केवल वही प्रश्न देखें जिन्हें हल करना है, बाकी प्रश्नों पर उसके बाद आपको ध्यान देना है। यानी जो जो आपको सबसे पहले आ रहे हैं आप उनको टिक कीजिए। जैसे ही ये ख़त्म हो जाते हैं उसके बाद उन क्वेश्चंस को देखना है जो कि आपको थोड़े से कम कम आ रहे हैं। नहीं तो अगर आप नहीं आ रहे हैं उनमें दिमाग लगाते रहेंगे तो जो आ रहा है उसको भी भूल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको एक विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है। mistakes का ये सेक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा स्टूडेंट ये मिस्टेक करते हैं। यहाँ पे पेपर पैटर्न को समझ लेना सबसे पहले ज़रूरी होता है। पहली बार रीट की परीक्षा दे रहे अभ्यर्थियों के लिए यह खास टिप है क्योंकि पेपर देने से पहले उसका पैटर्न समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अक्सर अभ्यर्थी इसी सेक्शन में गलतियां कर बैठते हैं। लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू में से कौन सी आपको हल करनी है, पेपर में कौन सा सेक्शन कहाँ मिलेगा, इसकी जानकारी होनी चाहिए। इसके लिए आपको रीट के 150 प्रश्नों के मॉडल टेस्ट पेपर की प्रैक्टिस आप घर बैठ के कर सकते हैं। जैसा कि मैं पहले भी बोल चुका हूँ, जो भी आपके मॉडल टेस्ट हैं आपको बार-बार करके देखना है आपके एग्ज़ाम की जो डेट है, फाइनल डेट, उससे पहले। इससे बहुत ज़्यादा आपकी गलतियों में सुधार होगा। वहीं लास्ट में आपकी ओ एम आर शीट को लेके हम बात कर लेते हैं। ओ एम आर शीट की प्रैक्टिस पेपर में सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है उसके आंसर। कई बार हमें प्रश्न का आंसर तो पता होता है लेकिन ओ एम आर शीट में हम गलत भर देते हैं। ऐसा करना आपकी मेहनत पर पानी फेर सकता है। इससे बचने के लिए आप कई तरीके अपना सकते हैं। कोशिश करें कि जिस प्रश्न को हल कर रहे हैं उसका उत्तर प्रश्न पत्र में टिक कर करने के बाद ओ एम आर शीट में भी भर गोला दें। मतलब मैं जब जैसे ही आपको वो आ गया है आंसर तो जैसे कि उसी टाइम पे आपको ओ एम आर शीट में भर देना है। टिक करके ओ एम आर शीट में भी आप गोला कर सकते हैं। अक्सर अभ्यर्थी क्या करते हैं, पहले पूरे पेपर को हल करके बैठ जाते हैं, उसके बाद ओ एम आर शीट में एक लाइन में टिक करते हैं। मतलब मैं पहले पूरे पूरा हल कर लिया उसके बाद ओ एम आर शीट को भरना शुरू करते हैं और ओ एम आर शीट को भरने के बाद एक साथ भरते हैं। आखिरी समय में ओ एम आर शीट भरने के दौरान गलतियों की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, तो आपको ऐसा तो बिल्कुल करना ही नहीं है। अगर गलती से भी एक जो है प्रश्न में उत्तर गलत लग जाता है तो इसमें पूरी लाइन ही ख़राब हो जाएगी और ऐसे में आपकी पूरी आंसर शीट ख़राब हो सकती है। और जैसा कि आप सबको पता है ओएमआर शीट में थोड़ी सी मिस्टेक होने पर स्कैन ना होने की वजह से आपका पूरा का पूरा आंसर ही गलत हो जाता है। तो ऐसे में आपको ये मिस्टेक नहीं करना है। जैसे ही आपको एक जो है आंसर आ जाता है उसके बाद उसी टाइम पे आपको जो है उसे ओ एम आर शीट में भर देना है। तो ये मिस्टेक्स आपको नहीं करना है बिल्कुल भी, जो जो मैंने आपको बताई हैं। एंड एग्ज़ाम की अच्छे तरीके से तैयारी करें, साथ ही साथ इस तरह की कोई भी गलती आपको नहीं करना है। सावधानियां सारी मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। यहीं वीडियो को ख़त्म करते हुए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए।